हेलो दोस्तों, गेट समेशिस में आपका स्वागत है आज की इस वीड़ में हम डिस्क्स करने जा रहे हैं Memory Stack Organization जैसा कि हम Stack Organization को दो तरीके से Implement कर सकते हैं या तो हम Registers को as a Stack Implement कर सकते हैं या फिर हम RAM को Use कर सकते हैं और उसको हम as a Stack Implement कर सकते हैं, लास्ट वीड़ो में हमने डिस्क्स किया था, Registers को हम कैसी as a Stack Implement करते हैं, यहां पर हम देख रहे हैं कि CPU जो है वो Connected होता Directly, RAM से भी, तो यहां पर RAM को हमने क्या किया है कुछ portion हमने Program के लिए जहां पर हमने Set of Instruction, जो भी C, C++ में Program लिखते हैं जैसे ScanF, PrintF, क्या है Kind of Instructions, तो Instructions जो है वो यहां पर Store हो जाएंगी Data, let's say Int A is equal to 10, B20, C30 तो जो Data है, जिसको हम बोलते हैं Operand, Operand हमने यहां पर Memory में Store कर दिया, और हमने कुछ portion जो है वो as a Stack Implement कर लिया, तो यह देखो जो Address Locations है हमारी 3000 से 4001 तक हमने क्या किया उसको as a Stack Implement कर लिया, concept जो है वो बिल्कुल सेम है, जैसा हमने Register के अंदर देखा, तो आप एक बर वो वीडियो जुरूर चेक कर लें कि हम Register Stack को कैसे Implement करते हैं क्योंकि उसमें मैंने Push Pop कैसे काम करता है, वो सारे Steps जो है वहाँ पे Explain की है, तो यहाँ पे हम Use करते हैं, Stack Pointer या जिसको हम बोलते है, Top of the Stack और वो Point करता है, उस Address पे, जहां से हमने Data को Push करना है, और जहां से हमने Data को Pop करना है तो लेट से यह वाला Address जो है, वो क्या है 4001, अब लेट से मुझे अगर Push करना है, कोई भी Element को, कोई भी Data को Push करना है तो यहाँ पे होता है काम जनली काम स्टार्ट होता है हमारा Program Counter से, Program Counter में Basically होती क्या है, Next Instruction जो हमने Execute करनी है, उसका Address, तो हमने Instruction यहाँ से उठा ली, जिसको हम बोलते है Fetch Phase, Instruction जो है वो Execute होती है, उसका एक Cycle है सबसे पहले Instruction को हम Fetch करते हैं फिर उसको हम Instruction Register में लाके उसको Decode करते हैं Decode करने के बाद हम उसको क्या करते हैं Execute करते हैं, तो Execute करने के टाइम पे, हमें यहाँ पे Address Register में पता लगता है कि जिस Operand को आप धून रहे हो वो Decode करने के बाद आपको पता लग जएगा कि उसका Address कहां पे पड़ है तो आपने वहाँ से Data को उठाना है और उस Data को उठाके अब आपने जो है, वो Push या Pop जो भी उनके बीच में Addition, Subtraction Multiplication, जो भी काम करना है वो अब आपको Perform करना है तो उसके लिए हम Use करते हैं यहाँ पे Push and Pop को तो Let's Say कि अगर मुझे कोई भी Element पुश करना है तो Stack Pointer is equal to Stack Pointer minus 1 यहाँ पे हमने Stack Pointer को जो Top of the Stack है उसको Highest Address पे लेके आए हैं और हम Negative Way में जा रहे हैं आप इसको कैसे भी Implement कर सकते हो आप Top of the Stack को यहाँ भी लग सकते हो और उसको Increment भी कर सकते हो यह आपकी Wish है तो यहाँ पे अगर हम बात करें SP को हम Minus करते हैं मतलब इस Point पे लेके आएंगे और यहाँ पे जो भी Data हमने Insert करना है उसको Insert कर देंगे फिर लट से अगर है एक और Data Insert करना तो again मैं SP is equal to SP minus 1 करूँगा और यहाँ पे फिर Data को हम क्या कर देंगे Push कर देंगे और जब हमने Pop करना है तो Pop करने के टाइम पे क्या है कि SP कहां पे Point Out कर रहा है Stack Pointer Point Out कर रहा है यहाँ पे 3999 पे तो वहाँ से Data को उठाके आप क्या कर दोगे Data Register में उस Data को डाल दोगे तो Data Register से ही हम Data को उठाते हैं और यहाँ पे Push करते हैं और जब हम Pop करते हैं तो Pop करने के बाद भी हम Data को Data Register में ही डालते हैं और इसमें कौन Help करता है बस काम करती है तो ऐसी हमें stack pointer को अब हम increment कर देंगे B को निकालके stack pointer को increment कर दिया तो यह इस point पे आ गया इस तरीके जैसे हमने register में काम किया बिल्कुल वैसे ही कर रहे हैं यहां पे लेकिन यह जो थोड़े सी changes है वो यह है कि यहां पे जो stack pointer है यह भी एक registry है मतलब one of the registry है जो address contain किया हुआ है उस जगा का जहां पे data को push या फिर pop करना है और अगर हम बात करें यहां पे क्योंकि stack को under flow या overflow मतलब stack अगर भर गया पूरा full हो गया that is called a overflow अगर stack empty है that is called a under flow तो उसके लिए भी हम क्या करते हैं यहां पे लिमिट register जो हैँ वो you use कर लेते हैं एक होगया अपर लिमिट register अपर लिमिट register में हमने डाल दिया 3000 जो uppermost value है और lower में हमने lower limit register में हमने डाल दिया 40001 तो value जो यहां पे पहुंचेगी तो हमने पता लग जएगा कि क्या होगया कि जब हम register stack को use करते हैं, तो वहाँ पे number of registers मेरे बहुत ज़्यादा है, तो number of registers अगर बहुत ज़्यादा होंगे, तो आपके system की cost जो है वो भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, लेकिन अगर आप यहाँ पे as a RAM को, मतलब RAM को अगर आप implement कर रहे हो as a stack, तो आपकी जो cost है वो कम होगी as compared to the register stack, क्योंकि RAM का जो cost है वो as compared to the register काफी कम होता है, तो इसलिए यहाँ पे हमने cost effective बनाने के लिए हम इसको use कर सकते हैं, लेकिन concept वही है, same है, यह भी आपका zero address instruction के लिए हम use करते हैं, zero address, जैसे कि हमने data को push करना है, तो push a किया, push b किया, और उसके बाद लेट से मुझे add करना है, तो मैंने simply लिखना है add, subtract, multiplication, उसके साथ हम कोई भी operand यहाँ पे mention नहीं करते, इसको बोलते हैं, zero address instruction, तो यह भी आपका जो concept बिल्कुल same है, आप एक बार register वाली जूर वीडियो चेक कर लें, और इनके दोनों के बीच में comparative जो है, वो यह ही है कि cost, यहाँ पे cost जो है as compared to the previous one आपकी कम होगी, लेकिन instruction का size जो है दोनों में same होगा, आपका instruction register का size जो है, वो दोनों में क्या होगा, same होगा, यह एक basic difference है आपका, कि memory stack या फिर register stack में, क्या main difference है, thank you.